चलिए पंडाल की ओर चलते हैं आपने देरे-देरे कदमों के बढ़ाते हैं छोटे-छोटे हमने देखो बाई क्या पंडाल बनी हुई है ताबर तोड और यह देखी बाई कोई टिकेट नहीं लगेगा आप लोग को यहां पर आने के लिए सामने देखो बाई क्या बहतरी महल नहीं हुई है यह है पंडाल देख पार कितना ही खुबसूरत लग रही है बहुत ही सुंदर लग रहा है बाई मुझे तो बहुत ही प्यारा लग रहा है पहले आने वाले इन सद्धालु है जो हमसे भी पहले पहुश गया देखाओ हम तो जो सब्सक्राइब जो इस marque 말 है और चिम सिर्वाट और विलाई पर बनी ऊई है यह वाली पंडाल इस वर् Bang कर दो कर दो कर दो जो कर दो को कर दो दोस्तों आज की नई वीडियो का और मैं आज चुका हूं दोस्तों जाई के खुब बहुत ही कुप्सूरत पंडाल जोगी सबसे बड़ी पंडाल बनी हुई है पुरसी पारपाज जिसको अंडर चौक सी राम चौक के नाम से भी जाना जाता है तो चलिए दोस्तों इस व्लो लायट से बहुत ही कुप्सूरत थी यहां पर पंडाल बनी हुए तरहां बहुत ही जोद्य में पंडाल चलते हैं आप्रमों के बढ़ाते हैं च्छोटे-छ पैरों से और पंडाल की बहुत ही बहत्रिन और बहुत ही प्यारा है यहां पर पंडाल और लाइड देखिए चारू और बहुत ही बढ़िया सुन्दर इस तरके जूमर भी लगाया हुए है ना तो यह देखिए खुपसूरत सी पंडाल बनी हुए यह सब लोग वीडियो बना रहे और पहले दिन देखो दोस्तों कितने खुपसूरत कितने लोग आयं हुए दर्शन करने के लिए जो कि पहले दिन आये हुए हैं यह भी देखिए आज पहला दिन है यह जह दो चली यहां से अंदर चलती है भाई लाइड वाइड बहुत ही प पर यह बाई स्पाइडर मैन भी है यहां पर यह देखिए पूरा पूरे जूले लगे हुए भाई अभी जूले लग रहे हैं और देखो दोनों तरब कहा ही खुबसूरा सी यहां पर लाइटे वगेर लगे हुए है चूले के त्यारी थोड़ा लेट हुआ है लग रहे है इस बार जो है थोड़ा नीचे में यह देखो बजरी गिट्टी जो होती ना बजरी गिट्टी और यह देखिए बाई कोई टिकेट नहीं लगेगा आप लोग को यहां पर आने के लिए किसी भी चार्जेस नहीं है यहां पर श्रीप आओ दर्शन करके चले जावाई कोई नहीं लगेगा कोई चीर यह भाई अपना ड्रैगन ट्रेन इसमें बहुत ही खुसूरत सा मेला लगता है कभी कभी नौरातरी के डाइम तो लगता ही है और गनेश के डाइम भी लगता है लेकिन इस बार इस तरफ मेला लगाया हुए है और यह पूरा मसीन है जो जूला स्रिफ कुर्सी पार का है और यहां के मुर्ति कहां से आई है यह भी आप लोगों को बतलाने वाला हूं दोस्तों मुर्ति आई है प्रेमलाल मुर्तिकार थनौत से आप भी हां का ओडर दे सकते हो मतलब मुर्ति का नेक्स्टियर थनौत दुर्ग में है दोस्तों मैं धनौत के तिरु परणार प्वेज़ पर संदिभी consum वीडियो बनाए हो आप लोगो दिखाया हूँ, पंडाल देखो एक कि यह हैं पंडाल देखवा हुए excited lot सुल को भाला अन्धेन लग रहा है बहुती प्यारा लग रहा है यह पंडाल देखे, और यह देखिए जगह साफ हो जाती है तो चली एक बार दिखाते हैं आप लोगों को कुछ इस तरीके से मंडाल की न जारे काफी खुशूरत से पंडाल बनी हुई है काफी बड़ी पंडाल बनी हुई है चली आगे बढ़ते हैं और दिखाते हैं पहले आने हुआ ले इन सद्ध्रालू है जो हमसे भी पहले पहुंच गया है देखो हम तो लेट ही आया है लगब शर्री टेंटर और यह नजारे यह भीड यह थ्रमक अपल लगी हुई है बाइब पूरे थ्रमकव्पल से पंडालब से बनी हुई देखो इसे इसे मंदिर जो है ये बनारास में है और सेम यही थिम बनारास में है जो की औरीजिनल मंदिर है जो की पूर्सी पार विलाई पैर बनी हुई है ये वाली पंडाल इस वर्व काफी सुंदर लगड़ी इसलिए मैं आभी पंडाल के जो सदर्शेगण है इस समीती के जो सदर्शेगण है उसे पूछ रहे गया थे कि कौन सी फेम तो बनी है और कौन सा मंदीर है तो इस सर्ववेद मंदीर बना रास्ती है हुआ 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 है हुआ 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 है कि राम चौक भी बोलते है तो सिराम जी का मूर्ती तो रहे गई रहेगा और यह सर्ववेद मंदीर बना रास्त की है जो कि वही थीम में कुर्सी पार बनी है आपको एक बार और बता देता हूं काफी कुपसूरा सी और देखो कितने भीड अभी सरदालू आई रहे हैं कि रामने में ही बन रही है यहां पर देख पा रहे को चीश तरी कैसे यह पूर्व।व दुकान लगे हुइए यह फूरय आप लोगों को यहां बर मेला भी नजर आएगा आप लोगों को इस तरीके से मेला लगे हुई है पूरा विलाइन से चालूने वाली कुझीफ